अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, कल वाली वीडियो मैंने आप लोगों को बताया था कि नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसमें आप लोगों के कमेंट का रिप्लाई करने वाला हूं। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और लेते हैं आज का पहला सवाल। आप में से यहाँ पर किसी भाई ने पूछा है, यहाँ आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस भाई का कहना है कि क्या हम कतर से वर्किंग वीज़ा पर सऊदी अरब जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं, इसके बारे में बताइए। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि अगर आपके पास में पहले से सऊदी अरब का वीज़ा नहीं है, सऊदी अरब का इकामा नहीं है, तो आप सऊदी अरब नहीं जा सकते हैं, क्योंकि सऊदी अरब का जो वीज़ा जो प्रोसेस होता है वो आपको अपनी कंट्री से करना पड़ता है। जब मैं 2016 में सऊदी गया था तो उस वक्त मुझे अपनी कंट्री में रह कर के मेन पावर से वीज़ा निकलवाना पड़ा था। मेन पावर के ज़रिए ही सऊदी अरब का वीज़ा निकलता है, इसीलिए आप डायरेक्ट कतर से सऊदी नहीं जा सकते हैं। अगर आपके पास में उसका ऑलरेडी वीज़ा है या इकामा है तो फिर आप जा सकते हैं। आज के दूसरे सवाल में आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है, इनका कहना है कि ये भी कतर में नए आए हैं लेकिन ये दूसरी जगह चेंज करवाना चाहते हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि इस भाई का कहना है कि मैं अभी कतर में नया हूँ, आप कतर में बिल्कुल नए गए हैं, आपको जिस कंपनी ने वीज़ा दिया है वो ये सोच करके दिया होगा कि आप उसके पास में जाकर काम करेंगे, दो रुपये आप भी कमाएंगे और आपकी वजह से भी कंपनी वाला कुछ कमा पाएगा। तो यहाँ पर जो आप बता रहे हैं कि आप चेंज करना चाहते हैं जिससे कंपनी वाला का नुकसान है, तो यहाँ पर मैं आपको सजेशन देना चाहूँगा कि आप जिस कंपनी में कतर गए हैं तो उस कंपनी के पास में कम से कम दो साल या ये कि एग्रीमेंट का जो पीरियड बना है उसको ख़त्म कर लीजिए, उसके बाद दूसरी कंपनी के पास में जाने के लिए सोचिएगा। अगर आप दूसरी कंपनी में अभी चेंज करने के लिए सोचते हैं तो आपकी कंपनी वाला हर मुमकिन कोशिश करेगा कि आपके रास्ते को रोका जाए दूसरी जगह जाने से, और अगर ऐसा कंपनी वाला करना चाहे तो आपके साथ में ऐसा कर सकता है। अगर यहाँ पर कंपनी वाला चेंज देने के लिए तैयार है तो कोई दिक्कत की बात नहीं, आप चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, अगले कमेंट में आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है, यहाँ पर मैं नाम को हाइड कर दिया हूँ। इनका कहना है कि इनकी जो कंपनी में जितने भी लोग काम कर रहे हैं सारे लोगों को कंपनी वाले उनकी सैलरी को कम कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर कहना चाहूँगा कि कतर में भी वैसे ही काम कम है, तो आप सिचुएशन को देख करके आप खुद से इसके बारे में डिसाइड कर सकते हैं कि आपको काम करना है या नहीं रहना है। अगर आपको काम करना है तो उसी हिसाब से आप देख लीजिए, अगर आपको काम नहीं करना है तो आप जो है कंपनी को रिजाइन देकर के आप घर जा सकते हैं। यहाँ पर कंपनी वाला से एक डिमांड आप ये भी कर सकते हैं कि आप दूसरी कंपनी में चेंज लेकर के चले जाएं। बहरहाल जो भी हो सिचुएशन को देख करके आप डिसाइड कर लें, क्योंकि अभी कतर में बुरा हाल है, इसीलिए यहाँ पर आप लेबर मिनिस्ट्री में जाते हैं तो वहाँ पर भी सारे सिचुएशन को देख करके ही कोई डिसाइड किया जाएगा। अगले सवाल में आप में से किसी भाई ने पूछा है, यहाँ पर देख सकते हैं, ये भाई शायद डोमेस्टिक वर्कर हैं, किसी कतरी घर में काम कर रहे हैं। इनका कहना है कि इनको चौदह साल हो गया है कतर में, फिर भी इनके कफील इनको एनओसी नहीं दे रहे हैं, ये बिग प्रॉब्लम में है। तो यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप जैसे बता रहे हैं कि आपको कतर में चौदह साल हो गया है, फिर भी आपको कफील एनओसी नहीं दे रहा है, तो यहाँ पर आप ये कर सकते हैं, आप अपना आईडी कैंसिल करके कतर से वापस आ जाएँ। उसके बाद आप दो साल तक घर में रेस्ट करें, दो साल के बाद फिर आप दूसरी जगह जा सकते हैं। कतर में ज़बरदस्ती एनओसी देने का ऐसा कोई रूल नहीं आया है। आज के अगले सवाल में आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है कि हम मस्जिद के गेट के सामने में अत्तार इसने लिखा है, लेकिन मेरे ख्याल से जो इत्र होना चाहिए। इसी तरह आपने देखा होगा कि जुमा की नमाज़ के बाद या किसी भी नमाज़ के बाद वहाँ पर आपने देखा होगा कि मस्जिद के बाहर में गेट पर कुछ लोग परफ्यूम बेचते रहते हैं, कुछ लोग जो है ईयरफोन बेचते रहते हैं, या इसी तरह कोई जो है साग सब्जी बेचते रहते हैं। तो इसके बारे में ये पूछ रहे हैं कि ऐसा करना लीगल है या नहीं है। तो यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि ये सारा काम इलीगल है। अगर आपको पुलिस पकड़ती है तो आपके खिलाफ में कार्रवाई होगी। ये भी हो सकता है कि आपको कतर से डिपोर्ट कर दिया जाए। तो इस तरह की एक्टिविटी आप कतर में मत करें। दोस्तों, आज के लास्ट सवाल में आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है, इनका कहना है कि इनको कतर में कंपनी में एक साल हुआ है और इसने क्या किया है कि अपनी कंपनी से चेंज करने के लिए किसी दूसरी कंपनी में अप्लाई कर दिया है। तो न्यू कंपनी वाले इसको बोल रहे हैं कि दस दिन के बाद में तुम्हारा आईडी चेंज हो जाएगा, जबकि पुरानी कंपनी की तरफ से इस भाई को धमकी मिल रही है कि अगर तुम मेरी कंपनी में दोबारा वापस नहीं आते हो तो मैं तुम्हारा आईडी कैंसिल कर दूंगा। इस सिचुएशन में ये भाई मुझसे पूछना चाहते हैं कि यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं। तो मैं इस भाई को जवाब देना चाहूँगा कि आपने जैसे बताया है कि आपका जो है एक साल हो गया है, अगर आपका एग्रीमेंट यहाँ पर एक्सपायर हो चुका है, आपका एग्रीमेंट एक ही साल का बना था, तो आप उसकी धमकी पर ध्यान मत दीजिए, अपने हिसाब से काम करते रहिए, वो कुछ आपका नहीं बिगाड़ सकता है। अगर वो कुछ करेगा तो कोर्ट में आप जाकर केस करें, आपका पोजीशन वहाँ पर मजबूत होगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को रूल के हिसाब से बताता चलूँ कि आप जैसे ही किसी दूसरी कंपनी में चेंज करने के लिए अप्लाई करते हैं तो सिस्टम में आपका आईडी एक हिसाब से ब्लॉक हो जाता है, उसको कोई ब्लॉक हरूफ नहीं लगा सकता है और ना उसको कैंसिल कर सकता है। लेकिन अगर कफील चाहे तो अपना जो है सोर्स, अपना वास्ता यूज़ करते हुए वो ब्लॉक हरूफ लगा सकता है या ये कि आईडी कैंसिल कर सकता है, ये कफील के ऊपर में डिपेंड करता है। लेकिन अगर आदमी नॉर्मल तरीके से करना चाहे तो नहीं हो सकता है ऐसा। तो आप सिचुएशन को देखते हुए यहाँ पर आप इसको हैंडल कर लें। मैं हमेशा आप लोगों को सजेशन देता हूँ कि अगर आप बीच में कंपनी चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि छः महीना होता है या ये कि साल भर होता है, एग्रीमेंट के एक्सपायर होने से पहले अगर आप कंपनी चेंज करते हैं तो कंपनी की सहमति से, कंपनी की परमिशन से आप चेंज करें ताकि आपके साथ में कोई मसला ना हो। या ये कि आप इंतज़ार कर लें कि आपका एग्रीमेंट जैसे ही एक्सपायर होने वाला होगा उस टाइम आप चेंज करने के लिए अप्लाई करें, उस टाइम आपको कोई नहीं रोक सकता है। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूं जरूर पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो से आप लोगों को कुछ भी नई जानकारी मिली तो वीडियो को लाइक करके आगे जरूर शेयर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।